दोस्तों इंग्लैंड वर्सेस इंडिया के बीच जो महामुकाबला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन अभी हाल फिलहाल हमारा टाइम किस प्रकार से चल रहा है उसके ऊपर हमें बात करना चाहिए। जिस टीम से मैंने दिया था यहाँ पर जीएल विन हुआ, यहाँ तक सही था। यहाँ पर देख सकते हो तीन सौ पचहत्तर रुपये वाले पे रैंक वन आया था, जहाँ पर डेढ़ लाख रुपये मिलने चाहिए थे, वहाँ पर जितना भी मिला क्योंकि सारा मेंबर हमारा ही था तो क्लेश हो गया। यहाँ तक हम लोगों ने काफ़ी अच्छा विनिंग किया। जीएल मैंने कई बार विन करवाया, यहाँ तक तो सही है, लेकिन कल एक ऐसा मुकाबला भी मैंने खेला था जिसमें मैंने 500 कॉन्टेस्ट लगाया था, लेकिन जिसमें मुझे मात्र पंचानवे रुपया दिया था, यानी कि पूरी तरह से इस मुकाबले पे हमें लॉस का सामना करना पड़ा। इनके अलावा कल देखा जाए तो इस मुकाबले में मैंने ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया, क्योंकि 500 कॉन्टेस्ट लॉस हो गया था, तो सोचा था कि आज ना ही खेलूँ तो बेहतर रहेगा। इन्वेस्ट नहीं किया तो देखो सुपर डुपर टीम गई, मिनी जीएल में रैंक वन आया। तो दोस्तों हमारा ये सब बताने का मतलब है कि देखो ये फैंटेसी है, कोई नहीं कह सकता कन्फर्म हमारी विनिंग होगी, किस मैच में विनिंग होगी किस मैच में लॉस होगा ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि यह एक लक का गेम है। जहां हमने जीएल विन करवाया वहां 500 कॉन्टेस्ट में मैंने मात्र पंचानवे रुपया ले आया। तो इंग्लैंड वर्सेस इंडिया के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा एक करोड़ रुपया दिया गया। हो सकता है आप एक करोड़ के चक्कर में आपको जीरो रुपया मिले, या फिर हो सकता है आपने सोचा भी नहीं होगा और आप एक करोड़ रुपये वाले पे रैंक वन आ जाओ। तो भैया लक का गेम है, थोड़ा सा मेहनत का गेम है, दिमाग का गेम है, यूज करो। फैंटेसी या लॉस विन होता है, इनसे घबराना नहीं चाहिए। घबराओगे तो सीधे पीछे ही जाओगे, आगे कभी बढ़ नहीं पाओगे। तो दोस्तों दोनों टीमों का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देखेंगे और एक बेहतर टीम क्रिएट करने का प्रयास करेंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार से है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से आप वीडियो देखते होंगे, ये जो है ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन को जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक यहाँ पर दिखाई दे देगा। इस ब्लू वाले पे क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर रहेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहाँ पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारी बातें जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है। बहुत सारे लोग जीएल विन कर रहे हैं और मैंने कई बार जीएल फ्री में विन करवाया है। फिर से हमारी कोशिश होगी, तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं तो उनसे आपको सावधान रहना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। इंडिया वर्सेस आयरलैंड के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी, सॉरी यहाँ पर मैंने आयरलैंड कर दिया, इंग्लैंड के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा, चलो मैं यहाँ पर कर देता हूँ ई एन जी।
तो दोस्तों इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा। टाइमिंग की बात किया रात के साढ़े दस बजे साउथ हेम्पटन में खेला जाएगा। वेन्यू की बात किया है, एवरेज स्कोर 170 से 190 होना चाहिए। इंग्लैंड की पिच है और दोनों टीम स्ट्रोंग है, तो एक कड़क मुकाबला देखने को मिल सकता है, जहां पर फास्ट गेंदबाज को थोड़ा सा स्पिन से ज़्यादा मदद मिलेगी। देखा जाए टी ट्वेंटी ब्लास्ट का रिकॉर्ड मैंने देखा तो वहाँ पर स्पिनर को भी मदद मिला, लेकिन ज़्यादातर इंग्लैंड में फास्ट गेंदबाज को मदद मिलती है। और इंडिया और इंग्लैंड के बीच जो मुकाबला होगा एक कड़क मुकाबला होगा, वन साइडेड आप बिल्कुल नहीं बोल सकते हो। वैसे देखा जाए करियर रिकॉर्ड, पूरे रिकॉर्ड के आधार पर तो इंडिया का पलड़ा भारी है, लेकिन अभी के वर्तमान देखा जाए तो इंग्लैंड का पलड़ा भारी यार, वो अपने घर पे खेल रही है, तो थोड़ा सा इंग्लैंड को ही मैं मजबूत मान रहा हूँ। अब बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल में तो आपको जुड़ जाना है, मैं तो ये बता दिया probable playing eleven. Jason Roy, Jos Buttler. Jos Buttler का आईपीएल रिकॉर्ड और अभी देखा जाए इन्होंने नीदरलैंड के खिलाफ तो काफ़ी गजब ओडीआई में भी खेल के आ रहे हैं, गजब का प्लेयर है। कैप्टन वाइस के लिए जोस बटलर सबसे महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि ये रुक कर खेलते, पहले क्या करते थे, हार्ड हिटिंग करते थे और सस्ते में विकेटें भी दे देते थे। जेसन रॉय के ऊपर आप रिस्क ले सकते हो। जेसन रॉय एक ऐसा प्लेयर है जो बड़ा पारी खेल सकता है, छक्के चौके तुरंत पावर प्ले में ये फिफ्टी कर लेगा या फिर पावर प्ले में ही भुवनेश्वर के गेंद पे निपट जाएगा। डेविड मलान, जेसन रॉय के जल्दी जाने पे डेविड मलान का यहाँ पर और भी महत्वपूर्ण हो जाएगा और बेहतर बल्लेबाजी कर सकते बाएं हाथ के ये बल्लेबाज हैं। लिविंगस्टोन पार्ट टाइम गेंदबाजी करेंगे, ये मुझे मानना है, लेकिन आ, आने के साथ ही हार्ड हिटिंग करेंगे, छक्के चौके पे डील करेंगे और अगर यदि इनसे 10 से 12 गेंदे भी मिल गया तो 30 रन इजी ये मार सकते हैं, जिस तरह के ये प्लेयर हैं। एच ब्रूक्स और पी साल्ट में से पी साल्ट खेलेंगे, ये लगभग तय है, पी साल्ट को खेलना चाहिए। इनके अलावा मोइन अली आपको स्पिन गेंदबाजी के साथ साथ बैटिंग किस प्रकार से करते हैं और वो भी छठे नंबर पे आएंगे, यानी इंग्लैंड का यहाँ पर देखा जाए बल्लेबाजी काफ़ी मजबूत है। सेम कुरान भी बढ़िया बल्लेबाजी कर लेता है, डेविड विल्ली भी बल्लेबाजी कर लेता है और दो तीन गेंद एक ओवर के लिए क्रिस जॉर्डन भी कम नहीं है, तो यानी काफ़ी बढ़िया है। डेथ ओवर में क्रिस जॉर्डन गेंदबाजी करते हैं, डेविड विल्ली शुरुआती ओवर में डालेंगे, जैसे कि भुवनेश्वर कुमार इंडिया के लिए डालते हैं। मैथ्यू पार्किंसन स्पिन गेंदबाजी करेंगे, काफ़ी बढ़िया इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड है। इनके अलावा टीम मिल्स की बात करें, ये डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे, जो क्या कहें मुंबई, हाँ मुंबई इंडियंस के खिलाफ ये खेलते थे, सॉरी खिलाफ मैं बोल दिया, अरे यार मतलब उनकी तरफ से खेलते थे और काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन था। इनके अलावा एक सौ हंड्रेड बॉल में भी टीम मिल्स ने काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करके दिया था। अब बात करें यहाँ पर इंडिया की प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन, ईशान किशन काफ़ी बढ़िया, रोहित शर्मा का फॉर्म मुझे बेहतर नहीं लगा, इसलिए मैं रोहित शर्मा के ऊपर रिस्क लेने वाला हूँ। आपको क्या लगता है, लेना चाहिए तो ले सकते हो। दीपक हुड्डा कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं, क्या वो ये भी पचास से ऊपर रन मार पाएंगे? लेकिन हाँ कुछ अच्छा खेल सकते हैं, लेकिन बड़ा पारी खेलना थोड़ा सा मुश्किल होगा।
यहाँ पर सूर्य कुमार यादव का रोल अहम होगा, यहाँ पर ये बेहतर करेंगे। मुझे पूरा विश्वास है कि सूर्य कुमार यादव इस बड़े टीम के खिलाफ ये बड़ा प्रदर्शन कर सकते हैं। देखा जाए तो आयरलैंड के खिलाफ इन्हें ज़्यादा मौका भी नहीं मिल रहा था, तो प्रदर्शन क्या करेगा। हार्दिक पांड्या एक इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा, बल्ले के साथ साथ गेंदबाजी से भी, तो वॉइस के लिए आप बेस्ट ऑप्शन इन्हें मान सकते हैं। दिनेश कार्तिक ऊपरी क्रम बिखरने पे काफ़ी बढ़िया ये करके देंगे। दिनेश कार्तिक अगर यदि थोड़े देर टिकेंगे, कुछ गेंदे खेलेंगे, मज़ा आ जाएगा। काफ़ी गजब के फॉर्म में चल रहा है। दोनों टीमों में देखा जाए सबसे अटैकिंग दिनेश कार्तिक ही है। अक्षर पटेल बल्ले से कुछ जोहर दिखा सकता है, साथ में ये गेंदबाजी स्पिन आपको करते हुए नजर आएंगे। तीन ओवर तीन का कन्फर्म लगता है। हर्षल पटेल डेथ ओवर में काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। इंडिया की पहले गेंदबाजी में ज़्यादा महत्वपूर्ण है, पहले बल्लेबाजी में तब महत्वपूर्ण है अगर यदि इनकी बल्लेबाजी भी कुछ मिल जाए तो, क्योंकि बल्लेबाजी से अभी देखो लास्ट मैच में इन्होंने किस तरह की पारी खेल के आई, जो इंडिया वर्सेस नॉर्दर्न या क्या था टी ट्वेंटी ब्लास्ट की एक टीम था, उससे इन्होंने खेला। भुवनेश्वर कुमार शुरुआती विकेट निकालेंगे, अवेश खान मिडिल में डालेंगे, यूजी चहल के ऊपर डिसाइड करेगा इंडिया विन करेगी या लॉस। अगर यदि ये बेहतर प्रदर्शन करेंगे तो यहाँ पर निश्चित तौर पे इंडिया की विन होगी, क्योंकि ये गजब की स्पिनर है, सबसे क्वालिटीदार आप गेंदबाज मान सकते हो इंडिया की तरफ से। तो दोस्तों इंग्लैंड जो अपना लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला खेल के आ रहा है वो वेस्ट इंडीज से खेल के आ रहा है। यहाँ पर देख सकते हो जे विंस ने यहाँ पर पचपन रन की पारी खेली थी और सेम बिलिंग्स ने यहाँ पर इकतालीस रन की पारी खेली थी। गेंदबाजी देखोगे इंग्लैंड की तरफ से यहाँ पर आदिल राशिद खेले थे, दो विकेटें ले गए, लिविंगस्टोन को स्पिन का मौका मिला और इन्होंने भी दो विकेटें ले गए। इनके अलावा दोस्तों इनके चौथे टी ट्वेंटी मुकाबले की रिकॉर्ड देखी जाए, मोइन अली यहाँ पर दो विकेटें ले गए, टॉफली को एक, आदिल रशीद को एक, लिविंगस्टोन को, यानी कि स्पिन को कुछ मदद यहाँ पर मिलती है। इनके अलावा जेसन रॉय ने यहाँ पर बावन रन की अच्छी पारी खेली, जे विंस चौंतीस, मोइन अली ने यहाँ पर तिरसठ, लेकिन मोइन अली को यहाँ पर थोड़ा सा नीचे भेजा जाएगा तो इस वजह से ज़्यादा मौका बल्लेबाजी से नहीं मिलने वाले हैं। इनके अलावा दोस्तों ये देखा जाए फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला जो वेस्ट इंडीज के खिलाफ था तो ये रहा था स्कोर कार्ड। देखो दोनों टीमों में बदलाव है, बड़े बड़े प्लेयर आए हैं, तो भारत का भी स्कोर कार्ड देखोगे आयरलैंड के खिलाफ, साउथ अफ्रीका के खिलाफ, तो आपको कुछ चेंज दिखेंगे, क्योंकि रोहित शर्मा अदर प्लेयर की थोड़ी बहुत वापसी हुई है और इंग्लैंड में बहुत ज़्यादा प्लेयर की वापसी हुई, क्योंकि इंडिया के सामने ये मजबूती टीम लेकर ही आएगी। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए इंडिया की पहले बल्लेबाजी यहाँ पर की जाए तो संजू सैमसन सतहत्तर जड़े थे, दीपक हुड्डा 104 ये आयरलैंड के खिलाफ की है, और यहाँ पर मार्क आदिल ने तीन विकेट लिए, जोई लिटल दो विकेटें, सी यंग दो विकेटें। इनके अलावा देखो आप ये भी स्कोर कार्ड देख सकते हो, आपको क्रिक बज पे मिल जाएगा, जो इंडिया और टी ट्वेंटी ब्लास्ट के एक एक टीम से वो खेल रहे थे, तो वहाँ पर भी लेकिन ज़्यादा मैंने मायने वहाँ पर नहीं रखा, कोई भी कभी गेंदबाजी एक प्रैक्टिस के जरिए वहाँ पर खेला हो रहा था। इनके अलावा दीपक हुड्डा फिर से कमाल के प्रदर्शन किए, हार्दिक पांड्या यहाँ पर चौबीस, सूर्य कुमार यादव जीरो पे चले गए थे। फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला आयरलैंड के खिलाफ जो खेला गया था, इंडिया की तरफ से सारे गेंदबाज एक एक विकेट, अक्षर पटेल यू मलिक को कोई विकेट नहीं मिला। बारह ओवर के खेल हुआ था, बारिश से बाधित, और हम लोग का ये मैच काफ़ी बेहतर गया था।
तो दोस्तों ज़्यादा स्कोर कार्ड नहीं देखेंगे आप, सारे प्लेयर इंटरनेशनल है तो सभी को पता है, लेकिन चलिए अब सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है वो है कॉम्बिनेशन। इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। फ्री टी शर्ट सभी लोगों को मिल रहा है, वो भी आप यूज कर लो, डिस्काउंट आती है, डिस्काउंट मैं बताता हूँ, तो इन सब का फायदा मिलता है, तो हमारे चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों मैं यहाँ जो एक टीम ऑलरेडी बना के रखा हूँ, यहाँ पर देखा जाए जोस बटलर सबसे बेस्ट होने वाले, दिनेश कार्तिक बेस्ट है, लेकिन इनकी बल्लेबाजी जितना नीचे है इसलिए ये बेस्ट नहीं हो पाते। अगर यदि ये टॉप चार तक में भी आते तो दिनेश कार्तिक महत्वपूर्ण हो जाते। तो यहाँ पर मैं जोस बटलर को लूँगा, पी साल्ट भी खेलेंगे, थोड़ा नीचे आएंगे। रोहित शर्मा के ऊपर मैं रिस्क लिया हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा बेहतर नहीं कर पाएंगे किस तरह के फॉर्म में। देखा जाए आईपीएल, पूरे आईपीएल में कुछ खास फॉर्म में नहीं था। लिविंगस्टोन काफ़ी कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं, कम गेंदों पर अधिक रन मारने की क्षमता है। डेविड मलान को यहाँ पर पिक किया हूँ। जेसन रॉय के ऊपर जो मैं रिस्क लिया हूँ तो थोड़ा सा यह गलत भी साबित हो सकता है, क्योंकि जेसन रॉय एक अच्छा प्लेयर है, खेल सकता है। अगर यदि भुवनेश्वर इनका विकेट नहीं ले गया तो थोड़ा सा दिक्कतें आ सकती है शुरुआती में। तो जेसन रॉय के ऊपर चाहो तो आप पिक कर सकते हो। जेसन रॉय या रोहित शर्मा के ऊपर मैंने रिस्क लिया। ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव को मैंने पिक किया। दीपक हुड्डा कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं, इनको मैंने पिक किया। अब देखो मैंने यहाँ पर हार्दिक पांड्या को पिक किया। मोइन अली काफ़ी महत्वपूर्ण है, लेकिन बल्लेबाजी इनका नीचे है, तो इसलिए गेंदबाजी के नजरिया से मैं इनको देख रहा हूँ। अक्षर पटेल जीएल पे ट्राई करना, सैम कुरान जीएल पे ट्राई करना। अक्षर पटेल सैम कुरान दोनों बल्ले से भी अच्छा खासा रन कर सकते हैं, लेकिन दोनों को अपने अपने टीम पे बल्लेबाजी काफ़ी नीचे करनी पड़ेगी, तो गेंदबाजी से ही आपको देखना होगा। बात करें यूजी चहल चार ओवर कंफर्म डालेंगे, भुवनेश्वर कुमार चार ओवर कंफर्म डालेंगे। अगर यदि ये विकेटें ले जाते हैं जोस बटलर और जेसन रॉय के लिए खतरा है। भुवनेश्वर शुरुआती विकेटें निकालने में सबसे बेस्ट गेंदबाज ये रहे हैं, तो थोड़ा सा इस पर आपको ध्यान देना है। टीम मिल्स की बात करें, डेथ ओवर में गेंदबाजी करें, इंग्लैंड पहले गेंदबाजी करेगा तो इनको पिक ही नहीं करूंगा, वीसी भी दे सकता हूं। डेविड विल्ली जिस तरह से भुवनेश्वर कुमार पावर प्ले में गेंदबाजी करता है उसी प्रकार ये भी करेंगे। बल्लेबाजी तो इनको आता है, लेकिन बल्लेबाजी से आपको ज़्यादा मतलब नहीं रखना चाहिए, काफ़ी नीचे है, लेकिन काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है। क्रिस जॉर्डन और यहाँ पर देखा जाए टीम मिल्स दोनों डेथ ओवर में डालेंगे। और अपने तरफ से देखा जाए इंडिया की तरफ से हर्षल पटेल और भुवनेश्वर कुमार डेथ ओवर में गेंदबाजी करें। कई बार आवेश खान के ऊपर भी इंडिया चली जाती है। इनके अलावा कैप्टन वाइस की बात करें, बेस्ट कैप्टन जोस बटलर होना चाहिए, वाइस यहाँ पर हार्दिक पांड्या होना चाहिए। अब बात आती है कि जीएल के लिए कुछ बेस्ट कॉम्बिनेशन किस प्रकार से बनाना चाहिए। तो देखो जीएल के लिए अगर बेस्ट कॉम्बिनेशन देखोगे तो यहाँ पर सबसे एक नया नाम नजर आएगा डेविड मलान। अगर यदि जेसन रॉय सस्ते में निपटते हैं और बटलर भी कुछ रन मार के निपटते हैं तो डेविड मलान सबसे बेस्ट यहाँ पर हो सकते हैं। तो डेविड मलान के ऊपर कैप्टन वाइस आपको चले जाना चाहिए। इनके अलावा सूर्य कुमार यादव बल्लेबाजी सेक्शन में देखा जाए दो के ऊपर आपको नजर रखना है, David Malan, Surya Kumar Yadav. David Malan, Surya Kumar Yadav, मैंने बार बार कर रहा हूँ, कैप्टन वॉइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होंगे अगर यदि शुरुआती विकेटें गिरती है तो। इनके अलावा इंडिया की तरफ से ईशान किशन और जोस बटलर अगर यदि लंबी पारी खेलेगी तो डेविड मलान और सूर्य कुमार यादव ज़्यादा बेहतर नहीं कर पाएंगे। तो ईशान किशन और यहाँ पर जोस बटलर को आपको कैप्टन वॉइस नहीं दोगे तभी इन दोनों कैप्टन वॉइस देकर अपनी टीम पे पिक करना। अब बात करें यहाँ पर हार्दिक पांड्या वॉइस के लिए बेहतर है। अब गेंदबाजी में देखो, पहले अगर यदि इंडिया गेंदबाजी करेगी तो यहाँ पर हर्षल पटेल ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे कैप्टन वॉइस के लिए, और सेकेंड में गेंदबाजी करेंगे तो यूजी चहल यहाँ पर महत्वपूर्ण होंगे कैप्टन वॉइस के लिए। ये दो लॉजिक आपने समझ लिया। अब इंग्लैंड की तरफ से देखा जाए तो अगर यदि पहले गेंदबाजी करेगा इंग्लैंड की टीम तो यहाँ पर देखा जाए ये महत्वपूर्ण हो जाएंगे टिम मिल्स यहाँ पर कैप्टन वॉइस के लिए डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे। अगर यदि सेकेंड में गेंदबाजी करते हैं तो देखो यहाँ पर मैथ्यू पार्किंसन भी काफ़ी बढ़िया अहम हो जाएंगे। लेकिन इंडिया जो है स्पिन को काफ़ी बेहतर ये खेल लेती है, तो इस वजह से थोड़ा सा स्पिन के ऊपर मैं भरोसा नहीं जताता हूँ। देखा जाए एम सी एम ब्रीन के ऊपर जो आयरलैंड के गेंदबाज थे उनके ऊपर अटैक किया, लेकिन उनसे बेहतर गेंदबाज है मैथ्यू पार्किंसन, रिकॉर्ड इनका बेहतर है तो बेहतर कर सकता है, लेकिन ज़रूर पिक कर लेना चाहिए अगर ये सेकेंड इनिंग में आती है तो। तो इन सभी को आपको जीएल पे ट्राई जरूर करना चाहिए। इनके अलावा डिफरेंशियल पिक के तौर पे देखा जाए तो अवेश खान, इन सबको अगर यदि सारे गेंदबाज को पिक करते तो ओपनर को कैप्टन वॉइस दे देना, ये लॉजिक अपनाना है। या फिर ऐसा भी कर लेना, इंडिया के चार प्लेयर चार बल्लेबाज ही ले लेना है और सारे गेंदबाज इंग्लैंड कर लेकर opener captain Jason Roy और वॉइस यहाँ पर बटलर। अगर यदि दोनों ओपनर से विन करवाएगा तो सबसे ज़्यादा रन कौन मारेगा, जेसन रॉय ही मारेगा। इंडिया की तरफ से ईशान किशन और रोहित शर्मा में ईशान किशन ही सबसे ज़्यादा रन मारेगा, ओपनिंग से फिनिश करेगा तो। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ, एक बेहतर कॉम्बिनेशन और एक बेहतर विनिंग के साथ।